भिलाई शहर ने हर शेत्र में एक से बढ़कर एक नगीने दिये हैं जिसमें से एक शेत्र सौंदरी प्रतिविताओं का भी शामिल है। मिस यूनिवर्स सौंदर प्रतिविता में भिलाई की शेमती प्रेयना धाबडे ने अपना होनर दिखाते हुए जीत हासिल की है। और अपने शहर सहीत प्रदेश और देश का नाम सुर्खियों में लिख दिया है। मिस यूनिवर्स का खिताब जीता है। आज हम हाजिर हैं उनके एक्सपिरियंस को शेयर करने के लिए उनसे पूछेंगे कि ये सफर जो यूरोप से अभी उन्हों करके आई हैं कैसा रहा। और इसके पहले किस तरह का उनका प्रयास था जो आज भिलाई को गौरवानित करने के साथ साथ चटिस गड़ को भी गौरवानित किया है और भारत देश को भी गौरवानित किया है। तो बात करते हैं बरिना धाबडे मड़म से बढ़ सबसे पहले आपका स्वालत है। मड़म बताएंगे मिसिस यूनिवर्स आपका एक टारगेट था इसके पहले भी हमने आपसे बातचीत कि थी जब आपने मिसिस इंडिया ग्लोबल का खिता था तो आज हमें भी बहुत गर्भ हो रहा है आप भिलाई से हैं और भिलाई के साथ 36 गर और भारत देश को आपने रिप्रेजन्ट किया और उनका मान बढ़ाया है तो बताएंगे वहां तक की कहाने का हुँ जानते हैं इसके बाद जब आपने मिसिस इंडिया ग्लोबल का खिता था उसके बाद किस तरह से आपने यह ठाना कि आपको मिसिस यूनिवर्स का खिता जीतना है मिसिस इंडिया बनने के बाद से देखा था और आपसे बताया भी था पहली और उसके बाद से मैरी तयारी शुरू हो गए थी मिसिस इंडियर्स प्रेजन्ट के लिए तो मैंने काफी कुछ रिसर्च किया उसके बारे में पता किया कि कैसे होता है कहां होता है फिर मुझे ज तयारी शुरूब के एक साल से चल रही मेरी तयारी चल रही थी और मिसेस युनिवर्स एक डप्टर वर्ती का पाटिल है उनसे मैंने ग्रूमिंग क्लास इस ली थी दस दिन की उसके बाद काफी सारी उसकी प्रिपरेशन्स होती है कैसे बुलने का तरीका और डाइनिंग एट तो वह सब के लिए अवह आफी सामय लिताया मैंने और नैशनल कॉस्टुम के लिए क्या कुछ मैं अलगतर सकती है गो सारी चीजों के लिए भी काफी सारी टैयारिया किया है और इस आ परिणा रही लिए बहुत सारी महनत करने पडे हैं है और सारी Чीजे है ज़ जब आप यहां से रवाना हुई जब आप महां पूची तो वहां और भी देशों के कंजेश्टन आया होगे, जाहिर सी बात है, इंटेक्ट होगे, तो उनसे मिल करके, उनको किस तरह से आपने जाना की, कैसे हैं वो लोग, और क्या आपको उनसे मिलने गए अगाद था कि जब हम एक दूसरे से मिले तब तो हम भूल गए थे कि हम एक दूसरे के कंपुटीटर है, काफी अच्छे से भूल मिलके रहते थे और कई देशों की मैलाय है, जो इंग्लिश नहीं जाती है, तो भी उनकी प्यार की भाशा हर कोई समझता है, तो एक दूसरे से जो भी कहना चाहते हम लोग समझ लेते थे और इंग्लिश जिनको भी आती थी हम लोग सब इंग्लिश में बात करते थे कुछ लेसे, तो ऐसी कोई कॉम्पीटिशन की भावना है, ऐसा कुछ नहीं था, बढ़ मुझे तो यकिन था कि मैं कुछ मतलब अच्छा अच्छा आचिव करूँ क्या बात है, प्यार की भोली मतलब सबसे बड़ी जाती है कि प्यार की भोली हिंदुस्तान की सबसे है तो वहां कामा है, यह जो कॉम्पीटिशन हुआ है, इसके बारे बाताएंगे कि इस कॉमपीटिशन में कितने राउंड सो है, और किस राउंड में कभी आपको ऐसा जाती है, और हर कोई अपना बेस्ट पर्फॉमंस देना चाहती है, तो पर जो जज्जमेंट होती है, हमारी शुरू डे बन से स्टार्ट हो जाता है, जब हम एरपोर्ट से उतरते हैं, तब से लेके उन लोग कंटीनुम को वाच करते रहते हैं, हमारा बीहेवियर कैसा है, ह हम आरा डाइनिंग एटिकेट से हमारे हम कैसे कपट ड्रेसफ हो रहे हैं, हर चीज देखते हैं, और गिप्ट एक्सचेंज से रिमनी होती है, एक दूसरे को सभी लोग गिप्ट लाते हैं, वो देना होता है, उसके बाद जो होता है, डोमेस्टिक फोरम का एक दीन पूरा उसके लिए जाता है, तो ज्यादा तर कंटेस्टंट का विशय में इथा कि कई लोग पुलीस केस कर लेते हैं, मतलबाजमेंट को कंप्लेंट कर देते हैं, या डोमेस्टिक वाइलन्स नहीं सेना है तो और या डिवॉर्स ले लेते हैं, पर मैंने जो मेरे डोमेस्टिक वा अधिवार को एकजूठ होकर कैसे रहना चाहिए, तो यह चीज़ जज़स लोगों को काफी पसंद आई और जज़स के साथ ही सारे कंटेस्टेंट में भी खड़े उपरता है, उसके बाद जो नेशनल कॉस्टूम राउन होता है, उसमें कई लोग पशुपक्षी या देव सूर्ती के साथ अपने आपको प्रेजेंट किया, और उसका जो विनिंग फेक्टर था वो यह था कि चुन्री पर लिखा हुआ मेरा संदेश, पूरी दुनिया के लिए, कि लड़ना है तो आपस में ना लड़ो, लडना ही है तो समाज के सोशल इंज़स्टिस के खिलाप ल यह था हुआ है तो यह चीजे सारे दर्शकों को और जज़स्कों को पसंद है अब सभी ने तालिया है अज़ा हम राउंड की बात कर रहे हैं राउंड पर राउंड निरनायक मंदल जैसे आपने बताया कि आपके महां पहुचने से लेकर के आखरी तर हर जगह पे कोई ना कोई निरनायक मंदल आपके वाच करता है तो उनके वाच करने से कहीं आप अंकम्फिड़िबल फिल किये किसी राउंड में या किसी जगह पे हमको पता नहीं होता है कि को न हमको वाच कर रहा है क्यूंकि हम लोग 100 कंटेस्टन होते हैं और हमारे बीच में लोग रहते हैं कोई हम समझ नहीं पाते कि कोई हमको देख रहा है या कुछ पर उन लोग अपना काम सुचर करते हैं चलिए आप वहां से जीत करके आई इसके लिए बढ़ाई तो है ही एक सवाल पूछना चाहूंगा जैसे राश्टी इस तर पे आपने खिदाब जीता जैसे सिंभिया कुछ जहिसी बात है शर का बहुत अच्छा सपोर्ट रहा यह स्वें लेकिन इसके बाद और उंचा जाना इंटरनेशनल अंतर राश्टी इस तर पे शर की क्या भूमिगा रही आपको तयार करने को लेकर के आपको मोटिवेट करने को लेकर के या किस-किस तरह से उन्होंने आप कब गया विखा पाते हैं मुझे पूर्थ किया उनोंने और कई सारी सेघ्यों मैं मेरी है की जो डॉमेसटिक वाइलंस का जो शॉट मुवी है उसकी स्कृप भी उन्होंने ही लिखी है और कई सारी सीजे में हर चीज में मेरा सपोरट करते आया था अ जयसा कि अम जानते है दोनों बच्चों का रियेक्शन था आपके जाने से लेकर के आपने आहिए? दोनों बच्चे काफी खुश है और दोनों नहीं उजे बहुत सपोर्ट किया था उनका भी बहुत क्रेडिट उनको भी देना चाहूंगी मैं उन्हों बहुत सहयों किया मेरी बेटी ने मेरी कई चीजे मेरको सिखाती थी विदेशी तोर तरीके कैसे होते हैं डाइनिंग एट चीजे मेरी बेटी सिखाती थी मेरा बेटा भी मेरी हेल्थी के और डाइट और इस अब चीजों के बारे में डेली फूचते रहता था तो काफी सारी है और बहुत खूश है बना लक्ष हर किसी का होता है कोई अपनी फैसलिटी बिलने की विज़े से लक्ष को प्राप्त कर कि अपकर मेरे साथ मेरी फ्रेंड्स का रहा सभी लोगों ने काफी एंकरेज किया और एक मेरी मुंबए की फ्रेंड्स थी जो हम लोग जापान में मिले तबी मुझे बूलती थी कि तुमको भी जाना चाहिए यह सब जीजों में तो हम भी प्रौट फील कर सके और बता सके क कि हमारी थ्रेंड दे को मिसिस यूनियर्स बनी है तो वो चीज भी मुझे एक बार लगी थी कि नहीं मैं कर सकती हूँ अपी इसके बीच में एक सवाल हो रहा आता है कि कब आपको ऐसा लगा कि इस सौंदर प्रतियोगिदा की तरफ आपको जाना चाहिए आपको नाम को प्रे में क्राउन पैने लड़कियों को तो मेरी इच्छा होती थी जाने की पर कई ऐसा लग रहा था कि नहीं मुझे पहले मेरे बच्चों का करियर देखना है और उनको सेटल करना है तो और उतना ज़्यादा उसमें डियोटेड नहीं थी और जब अभी थोड़ा सा मैं फ्री ट महिलाओं के अंदर टैलेंट की कमी नहीं होती लेकिन कुछ पारिवारिक जो महौल होता है उस महौल के अंदर में महिलाओं जो है अपने टैलेंट को कहीं न कहीं मार देती है क्योंकि उनके परिवार का सपोर्ट उनको नहीं होता है क्या ऐसा उन महिलाओं को आप टिप्स कि किस तरह से उपनी चीपी प्रधिभा को अपने परिवार के सामने रखे और उसे सपोर्ट ले जदातर शारी के बाद तो जो वर्किंग उमने उनके लिए तो कुछ अपर्चुनिटी मिल भी जाती है पर जो हो मेकर होती है उनके लिए या तो बहुत कम या बहुत सिमित इभाती हुए भी अपने हुनर को या अपनी टैलेंट को अंदर के गुनों को बाहर निकारने की कोशिश करिए अगर आप में के मन में अगर इच्छा है कुछ करने की तो आपका परिवार भी आपका जरूर सहयोग करेगा और आपको सपोर्ट जरूर करेगा तो आप अपन बहुत बहुत धन्यवाद मेडम, आप हमारे चैनल पर आई और आपने बहुत अच्छा संदेज दिया, आपने अपने कहानी भी बताई, काफी अच्छी लगी हमें, और हम आपको मुबारक बात देते हैं कि आपको ऐसे पती मिले हैं, जो आपके सपनों की उडान को हवा दे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, ग्रैनेशन चैनल का और आपका काफी शुक्रयादा करना चाहूंगी, कि आपने मेरी आवाज को पुरे चपिस गड़ में पहुचाया, थेंकि, दोस्तों, आपने सुना, कि किस तरह से शादी शुदा होने के ब परिवारिक जिम्मेदारियों को निभाते हुए, अपने लक्ष को प्राप्त किया जा सकता है, मन में जिग्यासा होनी चाहिए, उस्सा होना चाहिए, आपके अंदर आपकी बातों की इतनी ताकत होनी चाहिए, कि आप अपने परिवार को उस चीज को समझा सकें, और अपन लगी हैं जो एक दूसरे के इतना सपोर्ट करते हैं और ऐसा ही पारिवारिक महल अगर सभी जगह रहे तो यकीनन कोई भी महिला अपने लक्ष को छूने से नहीं बचेगी वंचित नहीं होगी दोस्तों प्रेणा मेडम आज जिस मुकाम पर है और जो उन्होंने सफलता प्रा परिवार का हाथ है और परिवार में सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा मोटिवेशन करने वाले इनके हस्वेंड है डॉक्टर कुदै और यह आपको बता दे कि सेक्टर 9 हॉस्पिटल में बर्ण यूनिट के इंचार्ज है और किस तरह से इनको सपोर्ट करते हैं हम थोड़ा जानना चाहेंगे कुछ अलग सी चीज़े भी जानना चाहेंगे सर अपका स्वागत है यह बताएंगे एक शादी शुदा और से मर्द की एक्सपेटिशन यह रहती है कि वो घर को सभा लें और अगर वो कहती है कि मेरे अंदर कुछ कला है मैं थोड़ा बाहर जाना चाहती ह तो मेरे ख्याल से 70% घरों में यह होता है कि उस आवाज को दबा दिया जाता है आपको जब पता चला कि प्रेणा मैडम के अंदर जो कला है और सौंदर प्रतियुगताओं के लाइक कला है तो आपको कैसा लगा उस समय और किस तरह से आपने रियक्ट किया और कैसे आपने इनको इतना सपोर्ट करके इस मंजिद दे को जाएं धन्याद यह बहुत ही जायर कोस्टन है जो आज के समाज के लिए और सभी पुरुषवर्गर के लिए खासतोर से बहुत जरूरी है क्योंकि बहुत सारी महलाएं मैं जानता हूं जिनमें बहुत असाधारन पती बाय जि जाना चाहती हूं तो मैं काफी खुश हुआ क्योंकि इसने अपनी जो पारिवारी जिम्मेदारिया हैं और बच्चों को एजुकेशन में उस उच्चतम मुकाम तक पहुचाना तो वो अपनी पारिवारी जिम्मेदारियों को लिए पहले अपने शोक को उसने श्याद तो दिया, बच्चों की परवरिश को जादा मात दिया, उसके बाद अपनी इच्छा रखी, तो मेरे को तो वहाँ ना बोलने का कोई सवाल ही नहीं था, क्योंकि जिसने अपनी सारी जिन्नगी बच्चों के लगा दी, तो मैं तो उसके साथ था, और आगे भी, जब भी वो, जो भी करना चाहे, मैं बिल्कुल उसके साथ रहूँगा, और उसका हर संदेश को अपनी धरम पत्नी के अंदर चुपो ही प्रतिवा को मार देते हैं, खतम कर देते हैं, जी बिल्कुल, मैं उन पती, भाई, पिता, सभी से जिवेदन करना चाहूँगा, कि महिलाओं को केवल महिला दिवस तक या सर्शक्ती करन तक मत से पेपर वाजी तक या वाटसप तक सीमित रखे, अब ये शुरुवात अपने घर से करें, आप अपने घर से एक महिला को भी आगे बढ़ाते हैं, तो वो समाज के लिए एक मुकाम बनती, प्रेड़ना बनत है? मैंने का हाँ, अगर आप वो सोच सकते हो, तो वो कर भी सकते हैं, तो बस उनकी सोच को हमें पंक देने की ज़ौरत है, महिलाओं अपने आप में बहुत शाचक्ती करन की ज़ौरत हैं, बस सिर्फ समर्तन की ज़ौरत है और सही हो की, अगर हम पुरश्वर, चाहपती हो, पिता हो, कुत्र हो, भाई हो, अगर इतना भी कर ले, तो मैं सूछता हूँ कि बहुत ही, ये सिष्टी की जन्नी है, इन लोग की बहुत कुछ कर सकते हैं, इनको हमें मुक्त देना चाहिए। तो शक्ति को आप स्वें सक्ति प्रदान कर सकते हैं, जिस प्रकार से आज उदैसर ने प्रेणा मैडम को शक्ति दी, उनके लिए सक्ति के स्रोथ बने, तो ऐसे ही आप भी अपनी धर्म पत्नी के लिए, अपने बहु के लिए, अपनी बेटी के लिए सक्ति का स्रोथ बन सकते हैं और महिलाएं भी वो मुकाम चूँ सकती हैं जिससे वो अपने घर, अपने शहर, अपने जिले, अपने प्रदेश सही भारत का नाम रोशर कर सकती है Grand ACN News के लिए सहयोगी प्रवीर मिर्जे के साथ मैं हूँ संदोश शर्मा